आत्मा नमस्ते एवरीवन। सबसे पहले सभी भाई बहनों को Raksha Bandhan की शुभकामनाएँ। May this Raksha Bandhan brings in lots of protective energies for each one of us. और मैंने एक और वीडियो बना रखा है मेरा मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिस पे मैंने ये बताया है कि Raksha Bandhan मनाते क्यों हैं, क्या उस, उसका माइथोलॉजिकल एस्पेक्ट है, क्या उसका एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट है, दोनों ही उसमें बताया। प्लस मुहूर्त कौन सा, उससे भी बढ़कर जब आप कोई बहन अपने भाई को rakhi बांधे तो वो कौन से मंत्र का उच्चारण करे ताकि उसके भाई के लिए वो रक्षा सूत्र की तरह काम करे। सो वो भी मैंने उस दिन, उस वीडियो में शेयर किया है। इस वीडियो में क्या विशेष बात करेंगे? इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि हर राशि के पर्सन को कैसे रंग की rakhi बांधनी चाहिए, प्लस हर राशि अनुसार कैसा आप अपनी बहन को गिफ्ट दें। ऐसा करने से क्या होगा, जो भी आप गिफ्ट देते हैं अपनी बहन को, उसके हिसाब से आपका वो प्लैनेट ठीक हो जाता है, हील हो जाता है। ये रेलेवेंस है आज के दिन का। प्लस आपकी बहन के लिए वो जो गिफ्ट आप देंगे वो बहुत अच्छी हो जाएगी, और बहनें जिस रंग की rakhi अपने भाई को बांधेंगी उसमें और पावर आ जाएगी, क्योंकि जो मैं अब आगे आपके साथ नॉलेज शेयर करने वाली हूँ वो ग्रहों के हिसाब से है, और ग्रहों का बहुत इम्पैक्ट होता है हमारे जीवन पे। As you all know, we live in, we are a part of solar system, और सारे प्लैनेट्स की एनर्जी हमारे ऊपर आती है, कॉस्मिक रेज हमारे ऊपर गिरती है, जिनकी वजह से हमारा जीवन ऊपर नीचे, अच्छा बुरा सब हमारे ऊपर इम्पैक्ट आता है। So let's talk about all the twelve zodiac sign. सभी बारह राशियों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मेष राशि। तो अगर आपका भाई मेष राशि का है तो आप उसके लाल रंग की rakhi बांधे। उससे पहले माँ दुर्गा की आप दोनों भाई बहन मिलके प्रार्थना करें। बहनें अपने भाई की रक्षा, उन्नति इसकी कामना करें, और भाई अपनी बहनों का दाम्पत्य जीवन अच्छा रहे, उनका सुरक्षा, उनकी सुरक्षा रहे, खुशियां रहे, इसकी कामना करें। सो मेष राशि के भाई के आपको लाल रंग का धागा बांधना है या rakhi बांधनी है। और मेष राशि के भाई अपनी बहनों को, अगर आपकी बहन मेष राशि की है तो आप उसको इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स दें गिफ्ट में। आप उसको घड़ी, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, ये सब कुछ उसको गिफ्ट कर सकते हैं। अब आते हैं वृषभ राशि पे। तो अगर सबसे पहले वृषभ राशि के भाई बहन श्री गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा करें, फिर बहनें जो उनके वृषभ राशि के भाई हैं उनके हाथ पे रेशमी rakhi, रेशमी मतलब सिल्क, सिल्कन या एनीथिंग ऑफ that sort, या चांदी की rakhi बांधे। और भाई अपने बहनों को जो कि वृषभ राशि की हैं उनको या तो चांदी की पायल, परफ्यूम, रेशमी कपड़े, ये सब गिफ्ट में दे। Then आता है अपना मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाई को हरे रंग की rakhi बांधनी चाहिए और मिथुन राशि की बहनों को हरे रंग के कपड़े दे सकते हैं आप, या पौधे, plants you can give them as a gift, या बुक्स आप उनको गिफ्ट में दे सकते हैं। अब आते हैं कर्क राशि पर। कर्क राशि के भाई बहन दोनों सबसे पहले गौरी शंकर की, शिव पार्वती जी की पूजा करें। फिर कर्क राशि की बहनें अपने भाइयों को या तो सफ़ेद रंग की या चांदी की rakhi बांधे और कर्क राशि की बहन को गाड़ी, चांदी की पायल या मोती की कोई भी ज्वेलरी गिफ्ट करें। फिर आते हैं हम सिंह राशि पर। सिंह राशि के भाई बहन सबसे पहले लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करें। फिर सिंह राशि के भाई को सुनहरे या पीले या गुलाबी रंग की rakhi बांधे उनकी बहनें, और बहनों को, सिंह राशि की बहनों को सोने की चेन, तो कोई भी सोने की चीज़ का आप गिफ्ट दे सकते हैं या कोई भी एंटीक चीज़ आप अपनी बहनों को दे सकते हैं। एक और बात समझिए, अगर बाय the way आप ऐसा सोना चांदी की गिफ्ट्स नहीं दे सकते तो वैसे कलर की गिफ्ट दे दीजिए। तो सिंह राशि के भाई अपनी बहनों को सुनहरे कपड़े दे सकते हैं, कुछ भी वैसा आप गिफ्ट कर सकते हैं। Then we come to कन्या राशि। कन्या राशि के भाई बहन सबसे पहले गणेश जी की आराधना करें। फिर जो बहनें हैं वह अपने कन्या राशि के भाई के हरे या सुनहरी रंग की rakhi बांध सकते हैं। Then भाई अपनी बहनों को क्या दें? आप अपनी कन्या राशि की बहनों को चाहे इमरल्ड ज्वेलरी दें, चाहे बुक्स दें। इमरल्ड मतलब पन्ने का, पन्ने का या तो नगीना दें या हरे रंग का जो पन्ने की कोई गहना हो वो दे दें, या कोई साड़ी दे दें, सूट दे दें उस कलर का। इसके बाद हम आते हैं तुला राशि। तुला राशि के भाई बहन सबसे पहले लक्ष्मी माता और विष्णु भगवान की पूजा करें। फिर भाई को रेशमी सफ़ेद रंग की rakhi बांधे बहनें एवं भाई अपनी बहनों को कन्या तुला राशि की बहनों को क्या देंगे गिफ्ट में? परफ्यूम्स दे सकते हो, ज्वेलरी दे सकते हो, गाड़ी भी दे सकते हो, कुछ भी आप उन अपनी बहनों को गिफ्ट कर सकते हैं। Then आता है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के भाई बहन सबसे पहले माँ दुर्गा की पूजा करें। फिर वृश्चिक राशि के भाई को रेशमी सफ़ेद रंग की या चांदी की rakhi बांधे बहनें, ये विशेष तौर पे करें बहनें जिनका भी वृश्चिक राशि का भाई है। ऑफ कोर्स कभी मुझ इस टॉपिक पे भी बात करेंगे क्यों, बट चांदी की rakhi बांधिए आप अपने भाई को, या अगर आपकी बहनें वृश्चिक राशि की हैं तो उनको आप चांदी की गिफ्ट दें या तांबे के सामान का गिफ्ट दें। Then आता है धनु राशि। धनु राशि के भाई बहन सर्वप्रथम राम दरबार की पूजा करें, राम भगवान की करें, एक rakhi उनको भेंट करें। फिर धनु राशि के भाई को रेशमी पीले या नारंगी रंग की rakhi बांधे। Then धनु राशि की बहन को सोने की चेन या कोई भी स्पिरिचुअल बुक्स, धार्मिक किताबें या कपड़े गिफ्ट में दें। Then धनु राशि के बाद आती है मकर राशि। मकर राशि के दोनों भाई बहन सबसे पहले माँ सरस्वती की पूजा करें। फिर मकर राशि के भाई को रेशमी नीले या भूरे रंग की rakhi बांधे। Then मकर राशि की बहन को क्या देंगे आप? मोबाइल दे सकते हैं, अगर वो पढ़ाई करती है तो लैपटॉप दे सकते हैं, अगर वो कहीं पढ़ने लिखने काम पे जाती है तो स्कूटी, स्कूटर, ऐसा कोई भी आप अपनी बहन को, तो something related to her work अगर आप अपनी बहन को गिफ्ट कर सकें, ये सबसे बेस्ट रहेगा। Then आता है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाई बहन सबसे पहले लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करें। Then कुंभ राशि के भाई को बहनें अगेन नीले रंग या भूरे रंग की rakhi बांधे या सुनहरी rakhi बांधे। Then कुंभ राशि के भाई अपनी बहनों को बहुत सारी अच्छी गिफ्ट्स दें, जो कि लैपटॉप हो सकता है, गाड़ी, किताबें, कपड़े, कुछ भी कुछ भी दे सकते हैं आप अपनी बहनों को। Then आता है मीन राशि। मीन राशि के भाई बहन सबसे पहले श्री यंत्र की पूजा करें। Then mean राशि के भाई को सुनहरी, रेशमी, पीले या गुलाबी रंग की rakhi बांधे। Then mean राशि की बहनों को सोने की कोई चीज गिफ्ट करें, सोने की अंगूठी, सोने की चेन या कंप्यूटर, या अगर आपकी बहन के पास बहुत अच्छा घर है या घर है तो आप उसको फिश एक्वेरियम भी गिफ्ट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप अपने भाई बहन आपस में एक दूसरे को गिफ्ट करें, rakhi बांधे वैसे ही कलर की। ये सब करने से क्या होगा, आपके प्लैनेट्स एक्टिवेट होंगे, आपके ग्रह अच्छा फ़ायदा देने लगेंगे और वो एनर्जाइज हो जाएँगे। सो, सभी भाई बहनों को Raksha Bandhan की शुभकामनाएँ। और मुझे क्या गिफ्ट दे सकते हैं? मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आपके दोस्तों, रिश्तेदारों में इस नॉलेज को फैलाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने का उनको बोलिए, क्योंकि हर त्योहार पे मैं एक नया वीडियो डालती हूँ कि क्या उस त्यौहार की रेलेवेंस है और क्या विशेष उस त्यौहार पे करें। आत्मा नमस्ते, आपका दिन मंगलमय रहे।